जरा ये समझते हैं कि Dealing Room में क्या चल रहा है, वहां पर किन खबरों को लेकर, किन शेयरों को लेकर चर्चाएं गर्म हैं। शरद हमारे साथ हैं, खास सेगमेंट लेकर खबर गर्म है। शरद बताइए क्या खबर है आपके पास?
जी बिल्कुल अभिषेक, इंटरेस्टिंग स्टॉक है godfrey phillips और यहाँ पे लगातार दो दिन से जो है बाइंग देखने मिल रही है और जो काउंटर्स से हमारी बातचीत हो रही है ट्रेडर्स से, यहाँ से पता चल रहा है कि एच एन आई काउंटर्स में जो है ज़्यादा बाइंग यहाँ पे देखने मिल रही है, इंटरेस्ट आई है। अगर वॉल्यूम्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे देखिए लगभग टू टाइम्स उनके ट्वेंटी डे एवरेज पे जो है वॉल्यूम्स आए हैं और हाल ही में जो था स्टॉक में थोड़ी करेक्शन ज़रूर आई थी, लेकिन almost fifty D M A levels को वो टच कर थी, पर अभी भी उस लेवल पे जो है ट्रेड ऊपर कर रही थी। तो अब बता सकते कि तीनों जो इंपॉर्टेंट डी एम एज होते हैं जो डिम्पी जी ट्रैक करते हैं, fifty day, hundred day, two hundred D M A, इन सब के ऊपर जो है स्टॉक ट्रेड कर रही है। और याद रखिए जो क्यू टू सेल्स की जो वॉल्यूम है जो हमारे चैनल चेक सजेस्ट कर रहे हैं, क्यू वन में ऑलरेडी बहुत एक अच्छी परफॉर्मेंस देखने मिली थी, अब क्यू टू में भी वो सस्टेन्ड वॉल्यूम परफॉर्मेंस देखने मिल सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट जो है आगे की बड़ी ट्रिगर godfrey phillips के लिए। और हमने इस स्टॉक को जो है लास्ट ईयर भी दिसंबर के महीने में जो है पॉइंट आउट किया था इसी सेगमेंट में, तो इस स्टॉक को ज़रूर अपने रडार में रखिएगा।
ठीक है, तो इसमें एफ I S की खरीदारी हो रही है और क्यू टू की जो सेल्स वॉल्यूम के जो आंकड़े हैं वो मजबूत रहने की उम्मीद है। godfrey phillips, अब आपको ये शेयर दिन की ऊपरी स्तरों के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। करीब साढ़े तीन परसेंट की शानदार तेजी है और बावन हफ्ते की ऊंचाई के आसपास ये शेयर कारोबार कर रहा है। हालांकि पिछले महीने भर में कोई ज़्यादा खास इसकी चाल नहीं रही है, लेकिन आज के सत्र में मजबूती इसमें ज़रूर है। अंशुल जरा बताइए godfrey phillips चार्ट्स आपको कैसे लग रहे हैं और क्या संकेत दे रहा है शेयर ये यहां से और चलेगा?
godfrey phillips में लास्ट टाइम जब रिजल्ट आया था जुलाई एंड में, तो इसमें एक बड़ा ब्रेकआउट आया था और बड़े गैप के साथ आया था, इसलिए पूरा अगस्त और ये पूरा आधा महीना जो है ना इसने कंसोलिडेशन में निकाला है। और आज के सेशन में अच्छे वॉल्यूम्स के साथ फिफ्टी डे मूविंग एवरेज से इसका ब्रेकआउट आया है। वीकली चार्ट पे चार नैरो रेंज कंसोलिडेटिव कैंडल से ब्रेकआउट है। तो जनरली इस तरीके से जब फिफ्टी डे मूविंग एवरेज से ब्रेकआउट आता है तो स्टॉक में पच्चीस से छब्बीस परसेंट की मूव बहुत आराम से बनती है। तो इसमें पहला टारगेट जो मेरा रहेगा ट्वेंटी टू सेवेंटी नाइन का रहेगा, जहाँ पे स्विंग हाई भी है और वो निकलता है तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड तक ये स्टॉक बहुत आराम से जा सकता है। स्टॉप लॉस एक ले लेना चाहिए इसमें टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का क्लोजिंग बेसिस पे, और ट्वेंटी फोर हंड्रेड के लिए इसको होल्ड करना चाहिए।